खामूश हो गई बिहार को किला स्रधा सिना की आवाज मंगलवार की रात स्रधा सिना की आवाज तब खामूश हो गई जब छट महापर्ग का पहला दिन था नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको हमारे चैनल भोषपुरिया टना टन में आज हम बात करेंगे विहार की एक ऐसी सक्स के बारे में जो किसी परिचे के महताज नहीं है जी हाँ दोस्तो आज हम बात करेंगे सरदा सीना जी के बारे में जिन्हें सब बिहार की कोकिला के रुप में भी जानते हैं बिहार कोकिला जी हाँ दोस्तो सरदा सिना इंका जंड एकक्तूब उन्नी शोगावन को बिहार के breaks के हुलास गावं में हुआ था बचपन से ही इन्हें संगीत में गहरी रूची थी अपनी स्रधा जी ने अपनी मेहनत और संगीत के प्रती जुनून से खेतों से लेकर और बड़े मंचों तक का लंबा सफर तै किया स्रधा सिन्हा विशेश रूप से छट पूजा के गीतों के लिए प्रसिद्ध है और उन्होंने भारती शंगीत में अपनी एक अलग ही पहशान बनाई बिहार ओकिला स्रधा सिन्हा जी अब इस दुनिया में नहीं है उनका दिल्ली में निधन हो गया है स्रधा सिन्हा आज जीश मुकाम पर पहुँची थी वो एक दिन की मेहनत का नतीजा नहीं था इसकी यात्रा बिहार के एक छोटे से गाउं खुलास गाउं से शुरू हुई थी पहले पिता का सपोर्ट मिला फिर पती का दोनों साथ पाकर स्रधा जी ने संगीत की यात्रा बढ़ती रही छोटी सी उम्र में स्रधा सिन्हा ने संगीत की दुनिया में जो कदम रखा वो पहले धीरे धीरे और फिर इतनी तेजी से आगे बढ़ा की उनकी प्रसिद्धी पूरी दुनिया में हो गई और बात करें छट पर्व के बारे में तो छट तो इनकी गीतों के बिना अधूरा लगता है आज भी उनके गीतों के माध्यम शे बिहार और पुर्वान चल के संश्क्रीती जीवित है स्रधा सिन्हा जी का एवगदान लोक संगीत को सुनने और समझने में अनमोल है आसा है आपको हमारी ये जनकारी पसंद आई होगी और हमारे चैनल भोज पूरिया ठना टन को जरूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें शेयर करना बिल्कुल न भूले तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ